चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल आइकन भी दवाएं ताकि नए वीडियो आप सकते हैं हाई स्टुडेंट्स गुड मोर्निंग अलफ यू आज देखते हैं कि चो पिछला perspective अपने आप दिया था उस वीडियो में क्या था कि हमने आपको बिसिस्ट चालकता तक पड़ादिया था है ना बिसिष्ट चालकता के बाद में अब देखते हैं कि इससे सम्मंदित कुछ प्रसंद पूँच दिये जाते हैं बिसिष्ट चालकता और मोलर चालकता से जैसे हमारे पास ये एक नुमेरकल है जिसमें वो कह रहा है कि एक सेल में एक बिद्दु तबगट के 0.5 एम बिलेन का प्रत्रोद 45 ओम है बिलेन की मोलर चालकता की गणना कीजिए यदि सेल में इलक्ट्रोड 2.2 सेंटीमीटर की दूरी पर इस्तित हों तथा उनका छेत्रफल 3.8 सेंटीमीटर स्क्वाइर हो तो हमें इसमें क्या करना है कि हमें मोलर चालकता ग्याद करनी है और हमने आपको बताया था कि मोलर जो चालकता होती है उसे हम हाफ लेमडा से प्रदर्सित करते हैं ठीक है अब यहाँ पर देखते हैं कि सबसे पहले उसने आप से कहा है कि एक सेल में एक बिद्दुत C वरावर हमें दिया गया है 0.5 M इसके बाद प्रतरोध हमें दे रहा है 0.5 M बिलेन का प्रतरोध एनि की R का मान हमें दिया गया है 45 और फिर आप से बिलेन की मोलर चालकता पूछ रहा है मोलर चालकता को आपको ग्याद करना है और सेल में जो इलक्ट्रोड है जो इलक्ट्रोड होते हैं जैसे मान लेते हैं यह हमारे पास एक सेल है यह दो इलक्ट्रोड हो गए है ठीक है ना जो इलक्ट्रोड है इन इलक्ट्रोडों के बीच की हमें दूरी दी गई है एल का आमान हमें वो दे रहा है 2.2 cm और इसके बाद में उनका छेत्रफल एनि की इलक्प्रोड का हमें छेत्रफल यहाँ पर दिया गया है एक एक आमान है हमारे पास 3.8 cm2 हमें मोलर चालकता ग्याद करनी है तो हम क्या करते हैं कि मोलर चालकता को हम कैसे ग्याद करेंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि मोलर चालकता से पहले अगर हम विसिष्ट चालकता को ग्याद कर लें विसिष्ट चालकता को तो मोलर चालकता आसानी से ग्याद हो जाएगी और विसिष्ट चालकता के लिए हमने आप लोगों को एक फार्मूला दिया था हमने आप से कहा था कि विसिष्ट चालकता जो होती है वो विसिष्ट प्रतिरोध के ब्यूतक्रम के बराबर हो जाएगी तो अगर हम विसिष्ट प्रत्रोध की बात करते हैं तो विसिष्ट प्रत्रोध को देख लीजिएगा विसिष्ट प्रत्रोध के बारे में हमने आप लोगों को बताया था कि जो विसिष्ट प्रत्रोध होता है वो होता है आर ए अपान एल यह विशिष्ट पत्रोत था अगर हम इसका वियुतकरम करने जाएंगे जैसे तो कपपा वरावर हमारे पास इसका उल्टा कर देना हमें तो आजाएगा हमारे पास EL अपान RE तो सबसे पहले हम विशिष्ट चालकता को गयाद करेंगे जो कप्पा है वो आपकी विसिष्ट चालकता हो गई यहां से हम विसिष्ट चालकता को ग्याद करेंगे तो हमारे पास सूत्र हो जाएगा सूत्र कप्पा वराबर एल अपान आर ए हम इससे चलेंगे अब देखो यहां पर एल का मान आपके पास क्या है L का मान आपके पास है 2.2 अपान फिर R है R का मान क्या है 45 एनिकी into A A का मान क्या है 3.8 इसे हम क्या करेंगे solve कर देते हैं तो हमारे पास तो हमारे पास यहां पर आ जाएगा इधर देखिएगा कपपा वरावर 2.2 अपान अब इसे हम जब solve करते हैं तो इसका हमारे पास आएगा 171 ठीक है अब यहां पर और थोड़ा आगे चलते हैं तो हमारे पास ओजाएगा कपपा वरावर 0.01286 यह बिसिष्ट चालकता आ गया बिसिष्ट चालकता जो आई है अब इस बिसिष्ट चालकता में हम देखते हैं कि इसका हमने आपको मात्रक भी बताया था मात्रक हमने आपको क्या बताया था मात्रक हमने आपको बताया था कि या तो हम इसे लिख सकते हैं Aum inverse, centimeter inverse, या हमने आपको एक चीज और बताही थी, कि जो एक Oum inverse होता है, वह एक Simon's के बराबर होता है. तो यहाँ पर हम दूसरा मातरक searching भी लिख सकते हैं, Simon's centimeter inverse. ठीक है ना? अब यह कप्पा का मान हमारे पास आ गया. हमें चाहिए क्या है? हमें चाहिए है यहाँ पर molar चालकता तो molar चालकता और विसिष्ट चालकता में एक संबंध होता है यहनि कि molar चालकता वरावर हो जाता है कपपा into 1000 upon C C क्या है सांगरता है ठीक है ना कपपा जो है वो विसिष्ट चालकता हो गई अब C का मान भी है आपके पास 0.5 कपपा का भी मान आपने ग्याद किया 0.01286 यह मान हम यहाँ पर रख देते हैं तो हमारे पास हो जाएगा molar चालकता वरावर 0.01286 into upon 0.5 ठीक अब इसे हम सॉल्व करते हैं अब 1000 का जब हम इसमें गुड़ा करेंगे तो जो हमारा दसम्लव है वो तीन अंक पीछे खिसक जाएगा तो हमारे पास हो जाएगा molar चालकता वरावर 12.86 upon 0.5 अब यहाँ पर देखिएगा ठीक है ना इसे भी अगर हम हटाते हैं यहाँ से तो तब हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा 128.6 बटे 5 अब इसका इसमें भाग दे दीजिएगा तो आपका जो आंसर आएगा आंसर आपका आजाएगा 25.7 अब यहाँ पर देखेंगे कि जो मोलर चालक्ता है मोलर चालक्ता का मात्रक क्या हमने आपको बताया था तो मोलर चालक्ता का हमने आपको मात्रक बताया था ओम इनवर्स सेंटीमीटर स्क्वार इंटू मोल इनवर्स ठीक है तो अगर हमें कोई भी प्रसंद दिया जाता है और उसमें हमसे अगर बिसिष्ट चालकता या मोलर चालकता के वारे में पूँच रहा है तो हम इसी प्रकार से प्रत्येक सवाल को हम सॉल्व कर सकते हैं प्रत्य एक प्रसंद का हम उसके आंसर दे पाएंगे जैसे इसमें कही दिया है कि एक सेल में एक विद्धुत अबगट के 0.5 बिलियन का प्रतिरोध 45 ओम पाया गया है ना फिर बिलियन की मोलर चालकता की गलना करनी है यदि सेल में जो दोनों इलक्ट्रोड है उन दोनों इलक्ट्रोडों के बीच की दूरी 2.2 cm आप देखिये गा इसमें C हमें दी गई थी, R का मान भी हमें मालूम है मोलर चालकता हमसे पूछ रहा है L हमें दी गई है, दो इलक्ट्रोडों के बीच की दूरी है ना, और A क्या है, इलक्ट्रोड का छेत फल भो भी आपको दिया गया हमने फार्मूला लगा, कप्पा वरावर यह अपान, R A मान रखे, कैलक्ट्रोड किया, हमारे पास कप्पा कांसर आ गया इसके बाद में हमने मोलर चालकता गयात की तो मोलर चालकता और कप्पा में यह संबन्द होता है आपक पर जिसका नाम है कोल्राउस नियम ठीक है ना कोल्राउस नियम है यह भी अधिक से अधिक कूश दिया जाता है कि कोल्राउस नियम क्या है तो अगर हम बात करें कि कोल्राउस नियम की तो कोल्राउस नियम है वो प्रवल जो विददुत अभगट होते है उनके उपर दिया गिया था ठीक है ना तो हम कह सकते हैं कि अनन्त तनुता पर किसी विदुत अभगट बिलें की मौलर चालगता जो होती है यहनी कि कोई भी दुर्वल बिद्दु तबगट का बिलेन है और उस बिलेन की जो अनंत तनुता पर मोलर चालकता होगी वो बिलेन में उपस्तित धनायन और रिणायन की मोलर चालकताओं के योग के बराबर हो जाएगी जैसे हम बात करते हैं कि अनंत तनुता पर जो मोलर चालकता आ रही है इसे हम माल अननत तनुता पर बिलेट की मोलर चालगता अब ये जो बरावर होगी ये बिलेट में उपस्तित धनायन और रिड़ायन की मोलर चालगताओं के योग के बरावर हो जाएगी। यही है कोल राउसनियम यहनी कि अनन्त तनुता पर किसी बिद्दुत अपगट बिलेन की मोलर चालकता उसमें उपस्तित धन आइनों और रिड आइनों की मोलर चालकताओं के योग के बराबर होती है ठीक है अगर जैसे हमने माल लिया है कि यह अनन्त तनुता पर बिलेन की मोलर चालकता हो गई है और यह धनाइन की मोलर चालकता है और यह रिड आइन की मोलर चालकता है तो अगर कोलराउस नियम देखेंगे तो हमारे पास जो कोलराउस नियम का फार्मूला आएगा वो यही आजाएगा ठीक है तो अगर हमें इतना फार्मूला पता है कि अनन्त तनुता पर बिलेन की मोलर चालकता वराबर धनाएन की मोलर चालकता और प्लस रिडाएन की मोलर चालकता तो हम कोलराउस नियम को पूरा दे सकते हैं हम कह सकते हैं कि किसी अनंत तनुता पर किसी बिद्दुत अपगट के बिलेन की चालकता या मोलर चालकता जो बिलेन में उपस्तित धनायन और रिड़ आयन होते हैं उनकी मोलर चालकताओं के योग के बरावर होती है ठीक है एनि कि अगर आपसे कोई कह रहा है कि कोलराउस नियम क्या है तो आप अपनी भासा में उसे समझा सकते हैं कि कोलराउस नियम के अनुसार अनंत तनुता पर किसी बिद्दुत अपगट बिलेन की मोलर चालकता बिलेन में उपस्तित धनायन और रिड़ आयन की मोलर चाल रखताओं के योग के बरावर होती है अब बात करते हैं कि जैसे कोलराउस नियम है कोलराउस नियम की अनुप्रियोग की अगर हम बात करें तो कोलराउस नियम के जो अनुप्रियोग है वो इसमें दो है अनुप्रियोग पहला तो अनुप्रियोग आपका हो जाता है अनंत तनुता पर बिलेजन की मोलर चालकता गयात करना मोलर चालकता तो पहला अनुप्रियोग हो जाएगा कि अनंत तनुता पर बिलेजन की मोलर चालकता गयात करने में गयात करने में ये पोलराउस नियम का पहला अनुप्रियोग हो गया है दूसरा अनुप्रियोग क्या हो जाएगा दूसरा अनुप्रियों वो जाता है बियोजन की मात्रा ज्याद करने में बियोजन की मात्रा की अगर हम बात करें अल्फा अब अल्फा का मान हम कैसे ज्याद करेंगे तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जो विद्दु तबगट बिलेयन की अनंत तनुता पर मोलर चालगता होगी और उसकी जो मोलर चालगता होगी यहनी कि अनंत तनुता पर मोलर चालकता और मोलर चालकता का जो अनुपात आएगा उसी अनुपात से हम जो बिलेन है विद्दुत अबगट का बिलेन है उसके बियोजन की मात्रा को हम ग्याद कर सकते हैं ठीक है तो अब अनुप्रियोग में पहला तो अनुप्रियोग आपक करने में और दूसरा हो जाएगा कि तीके आप यहां पर जैसे आ राउस नियम हमने आपको बता दिया था बात करते हैं कि कोल राउस नियम से सम्मंदित कुछ नुमेरकल आप से पूचे जाते हैं ठीक है अब यहां पर देखिएगा जैसे अनंत प्रसंद में कह रहा है कि सोडियम एसीटेट के लिए अनंत तनुता पर मोलर चालकता के मान क्रमसहा चार सोचब्विस दसम्लब एक कामा एक सोचब्विस दसम्लब पांच तथा एक्यानवे दसम्लब जीरो ओम इन्वर्स सेंटीमीटर स्कुर्ब मोल इन्वर्स है तो आपसे एसिटिक अमल के अनंत तनुता पर मोलर चालकता के मान की गणना करवा रहा है तो हमें क्या करना है कि कोलराउस नियम के अनुसार चलना है कोलराउस नियम में हमने आपको बताया था कि अनंत तनुता पर किसी भी बिलेन की जो मोलर चालकता होती है वो बिलेन में उपस्तित धनायनों और रिड़ आयनों की मोलर चालकताओं के योग के बराबर होती है अब यहीं से चलते हैं जैसे हमारे पास विद्दुत अबगट का पहला बिलेन है HCL तो HCL है नहीं कि हाइड् प्रॉरिक अम्ल के अम्ल का जो बिलेन की अनंत तनुता पर मोलर चालकता का मान आपको दिया गया है तो हम इसे लिख सकते हैं इस प्रकार से सही ना यहीं कि अनंत तनुता पर जो यह सीयल बिलियन है उसकी मोलर चालकता आपके पास है 426.1 ओम इन्वर्स सेंटीमीटर स्क्वार मोल इन्वर्स इसी प्रकार से सोडियम क्लोराइड का बिलियन है इसकी मोलर चालकता आपको दे दी गई तो अनंत तनुता पर एने सीयल बिलियन की भी आपको मोलर चालकता दी गई है 126.5 मात्रक है ओम इन्वर्स सेंटीमीटर स्क्वार मोल इन्वर्स इसी प्रकार सोडियम एसीटेट बिलियन की भी आपको अनंत तनुता पर मोलर चालकता दी गई है 91 ओम इन्वर्स सेंटीमीटर स्क्वार मोल इन्वर्स ठीक है अब हमें करना क्या है कि हमें एसीटीक अमल का जो बिलियन है उस बिलियन की अनंत तनुता पर मोलर चालकता ग्याद करनी है अब देखो यहाँ पर कोल राउस नियम के इसाब से चले हैं कि अगर हम यहाँ पर एसीएल की बात करते हैं तो एसीएल में आपको दो आइन मिलेंगे एक हाइड्रोजन आइन और एक क्लोराइड आइन इसी प्रकार हम सभी को क्या करते हैं सबसे पहले आइनों में तोड़ रहे हैं तो अगर हम एसीएल की बात कर रहे हैं यह hydrogen ion हो गया और यह आपका chloride ion हो गया इसी प्रकार से अगर हम NACL को तोड़ेंगे और इसी प्रकार से हम तोड़ेंगे sodium acetate को अब यहाँ पर अनन्त तनुता पर यह CL की molar चालकता दे दी गई है तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं प्लस क्लोराइड ion की molar चालकता इसे डाल दीजेगा समीकर नंबर एक इसी प्रकार से अब आजाओ फिर यहाँ पर देखो इसका भी अगर हम आईनी करने जाएंगे तो हम डारेक्ट यहाँ पर कर रहे हैं 126.5 बरावर sodium ion की molar चालकता प्लस क्लोराइड ion की molar चालकता समीकर नंबर दो इसी प्रकार से इसका भी अगर हम आईनी करन करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा 99 बरावर acetate ion की molar चालकता प्लस sodium ion की molar चालकता इसे डाल देते समीकर नंबर तीन और हम यहाँ पर acetic अमल का भी आईनी करन कर रहे हैं acetic अमल की अनन्त तनुता पर molar चालकता बरावर acetate ion प्लस hydrogen ion ठीक है यहाँ पर hydrogen ion है यह देखो hydrogen ion ठीक है इसे डाल लीजेगा समीकर नंबर A हमें यही मान यहाँ से ग्याद करना पड़ेगा अब देखो यहाँ पर हमारे पास अगर हम acetic अमल के आईनों को देखते हैं तो acetic अमल के जब आप आईन देखेंगे तो यहाँ पर देख लीजेगा इसमें acetate ion है और hydrogen ion है अब आप देखो जो आपके पास तीन समीकर बने हुए है उनमें से acetate ion कहाँ पर रहा यह रहा और hydrogen ion आपके पास कहाँ पर है यह है यहीं कि acetate ion है समीकर नमबर तीन में और hydrogen ion है समीकर नमबर एक में तो हम क्या करते हैं कि समीकर एक और तीन को जोड रहे हैं हमें आप लिख देंगे समीकर एक वा तीन को जोडने पर समीकर एक और तीन को हम जोड रहे हैं यहाँ पर अगर हम समीकर एक और तीन को जोड है तो क्या आ जाएगा समीकर एक में देखिएगा आप 426.1 समीकर तीन में देखो 91 तो हम 426 में 91 को जोडेंगे तो हमारे पास आ जाएगा यहाँ पर पान सो सत्रा दसमलव एक ठीक है अब बरावर अब हमने इस साइड को जोड़ दिया है तो इन्हें भी हम जोड़ देते हैं तब हमारे पास आ जाएगा हाइड्रोजन आइन की मोलर चा लगता प्लस क्लोराइड आइन की मोलर चा लगता प्लस एसी टेट आइन की मोलर चा लगता प्लस सोडियम आइन की मोलर चा लगता इसे डाल देते हैं समीकर्ण नमबर 4 अब देखो यहां पर एसिटिक अमल का जब हमने आइनी करण किया है यहां पर तो हमारे पास एसीटेट आइन है हाइड्रोजन आइन है एनि की एसीटेट आइन और हाइड्रोजन आइन अब है क्या नहीं ना तो सोडियम आइन है ना ही क्लोराइड आइन है तो उसके लिए हमारे पास एक समीकर्ण बचा हुआ है समीकर्ण नमबर 2 तो हम क्या करें कि अगर समीकर्ण 4 में से समीकर्ण 2 को घटा दें तो हमारे पास सिर्फ sodium, वो सोरी acetate iron और hydrogen iron ही बचेगा तो हम समीकरण 4 में से समीकरण 1 को, वो सोरी समीकरण 2 को घटा रहे हैं तो यहाँ पर हम लिखेंगे समीकरण 4 माइनस 2 अब इसमें से आप इसे घटाएंगे तो हम घटाएंगे, यहाँ पर हमारे पास आजाएगा 6 और फिर इसके बाद में ठीक है, 390.6 आएगा निकल कर 390.6 बराबर, है ना, 390.6 बराबर, अब यहाँ पर देखो, सोडियम आइन यहाँ पर है, और सोडियम आइन की यहाँ पर भी चालगता है, मोलर चालगता है, तो यह आपस में कट जाएंगे, क्योंकि जब हम एक समीकरण में से दूसरे समीकरण को घटाते हैं, तो बहाँ पर क्या होता है, कि जो चिन हैं, वो बदल जाते हैं, अभी य यहां पर प्लस का है यहां पर हो गया माइनस का यह भी प्लस का है यह भी माइनस का हो गया तो यहां पर माइनस यहां पर प्लस यह खतम हो गया यहां पर माइनस यह प्लस यह भी समाप्त हो जाएगे तो आपके पास क्या बचेगा केवल बच जाएगा यहां पर हाइड्रोज आइन की मोलर चाल लगता और प्लस एसी टेट आइन की मोलर चाल लगता अब इसे हम डाल देते हैं समीकरण नंबर B अब समीकरण A को देखिएगा और B को देखिएगा हम A और B की तुलना कर देंगे समीकरण A बाद B से तो जब तुलना करने जाएंगे तो A सिटीक अमल की अनंद तनुता पर जो मोलर चाल लगता आएगी वो यह आजाएगी आपकी तो आपके पास हो जाएगा अनंत तनुता पर एस्टिक अमली की मोलर चालगता वरावर 390.6 मात्र क्या होता है ओम इन्वर्स सेंटीमीटर स्क्वेर मोल इन्वर्स ठीक है तो अगर इस प्रकार से हमसे किसी भी विद्दु तबगट बिलेन की या बिद्दु तबगट जो पदार्त उसके बिलेन की अनंत तनुता पर मोलर चालगता पूछी जाएगी तो हम इसी प्रकार से सभी का आंसर दे सकते हैं ठीक है अब यहां तक जितना भी हो गया है आप लोग घर पर पढ़िएगा थोड़ी मेहनत कीजिएगा और इसके बाद में जो भी आंगे का वीडियो है वो हम आप लोगों को कल अप्लोड कर देंगे ठीक और इसके बाद एक चीज़ अबस्त ध्यार लगकें कि चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें और सेयर करना करना भूलें